की गवाई ये हैं कि परमेश्व ने इसके जीवन में बहुत बहुत अदबुद काम किया है बहुत बड़ी गवाई को लेकर ये बहन आई हैं ये बहन बताती हैं कि शनिवार को ये बिशप अमर्दिप जी की लाइव प्रेयर मिटिंग देख रही थी जिसमें बिशप से ये बहन बहुत जादा परशान थी ये बहन बताती हैं कि जैसे ही बिशप अमर्दिप जी ने लाइव प्रेयर में प्रात्ना की इस बहन ने उस प्रात्ना को रसीव किया और मिश्व ने इसके जीवन में बड़ा अद्बुद काम किया ये बहन अपने घर पर बैठी ही लाइव प्रेयर को देखते हुए विश्वाश के साथ प्रात्ना को सुनते हुए चंगी हो गई हालेलुया आज ये बहन अपनी उस बीमारी से जो 25-26 सालों से थी आजाद हो चुकी है उसके लिए ये परमिश्व को धन्यवा देती हैं आएं हम इनकी गवाई को सुने अपने शनिवार को लाइव प्रात्ना करी थी और सबसे पहले आपने यही प्रेयर की थी कि जिनला कोरिया है प्रभू उन्हें चंगाई दे और मैं प्रभू का धन्यवाद देती हूं प्रभू ने मुझे इस बीमारी से चटकारा दिया इस गुपत रोग से ये बीमारी आनले से कम पक्चिस चपिस साल से थी बहुत पुरानी पुराना रोग था और आपकी प्रात्ना के द्वारा से तको ने मुझे चुटकारा दिया ब्रभू ने मुझे चंगाई दी मैं आपको धन्यवाद देती हूं और और प्रभू आपको भी आशीच दे बरकत दे कोई आराम नहीं आया यह बैहन बताती सोस्ते लाइट के उपर टीके भी लगवाए लेकिन उससे प्रान की कोई फरक नहीं पड़ा इसका ढ़ाँ यह बयान की शमया डेकिर देख रहिए जिसेप अमदीइय चीवानी करते तो यह कह रहे थे कि जिनके गुटनों में दर्द हैं आज वो लोग चंगे होने वाले हैं जिनके भी गुटनों में दर्द हैं वो अपने गुटनों के उपर हाथ रखे मैं उनके लिए प्रातना करूंगा और परमिश्वरों ने चंगा करेंगे तब इस बेहन ने उस प्रात को रसीव करने से गर पर बैटे ही इस बहन ने उस चंगाई को पालिया हालेलुया आएं हम इनकी गवाई को सुने जय मसी थी सारे अलीशियान जय मसी थी पापा अमन दीप उसने लैब चलाई सी लैब चलाया था जो जो उस मैं रसीव कर दी रही मैं पाइस साल होगे मेरे घुटने अंदरद मैं बहुत इलाज कराया बहुत द्वाईया उते गोटे आदे में टीके भी लवाय कोई फार्क न कोई भी एक उते हाथ रखने ठीक हो जानगे मैं रख्या मेरे उसे टाइम मेरे बोटे ठीक होगे मैं धन्यावाद करनी आप कलीशियन उसारे जय मसी